नमस्कार मित्रों, हम आचार्य Dharmendra guruji आप सभी का प्यार और ज्योतिषी में स्वागत करते हैं। आज का माँ कुष्मांडा, चौथे दिन की पूजा माँ कुष्मांडा। माँ को माँ कुष्मांडा आपके घर के वास्तु दोष को ठीक करता है और आपके घर में जो भी समस्या हो सभी सभी, सभी समस्या को बिल्कुल ही सुव्यवस्थित किया जाता है। माँ कुष्मांडा को किस तरह से पूजन दिया जाए, माँ कुश माँ कुष्मांडा की पूजा आपको क्या करना है, पीली सरसों अपने हाथों से तीन अंजलि एगो पात्र में रखना है और पात्र में रख करके उसी पर आपको क्या करना है, दीपक जलाना है। दीपक जलाने के बाद आपको क्या करना है, जब वो दीपक जलते हुए आपको नौ ये आठों दिन तक आपको दीपक जलाते रहना, जब तक कि नवरात्रि खत्म नहीं हो जाए तब तक उसी पर दीपक जलाते रहिए। जैसे ही वह आपका खत्म हो जाए नवरात्रि, तो आपको क्या करना है, सर्वप्रथम उस सरसों को आपको पूरा नवरात्रि तक उसी तरह से चलाना है, पूरे घर में यूज करना है। इस तरह से माँ कुष्मांडा खुश होती है और आपके जीवन में धन्य धान से बढ़ते हैं। जो बच्चा आपकी बात नहीं मानते या पढ़ने लिखने में कमज़ोर है, तो आप क्या करना है, माँ कुष्मांडा के सामने में नीम के पत्ते को रखिए और आठ दिन तक उनकी पूजा आराधना कीजिए। ऐसा करने से माँ कुष्मांडा आपके बच्चों को पढ़ाई लिखाई में मन लगेगा। जो बच्चा आपका बात नहीं मानता है, घर में लड़का या लड़की कोई भी बात नहीं मानता है, ये बा-, बात नहीं मानते हैं, तो आपको क्या करना है, माँ कुष्मांडा, माँ दुर्गा, दुर्गा माँ की सप्तशती पाठ का पाठ में जो सबसे सरस्वती, सप्तशती पाठ का जो होता है, उसमें आपको क्या करना है, अपने बच्चे के फोटो को उसमें क्या करना है, उसमें लगा करके रख देना है। ऐसा करने से और आपको नौवों दिन तक पूजा करना है जब तक माँ का पूजा चलेगा। ऐसा करने से आपके जीवन में बच्चे की ज़िंदगी में बिल्कुल खुशियाँ भरेंगे और बच्चा आपका बात मानेगा, बेटा हो या बेटी सभी आपका कहना मानेंगे। आपके घर में किसी तरह का वास्तु दोष है तो आपको क्या करना है, माँ कुष्मांडा के पास आपको सरसों तेल या तिल का तेल रखना है और रख करके क्या करना है, आपको नौवों दिन तक पूजा करना है। नौवों दिन तक पूजा करने के बाद आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए, वो आपको पूजा खत्म होने के बाद वह सरसों का तेल या तिल का तेल आपको पूरा परिवार में वो तिल का तेल क्या करना है, नाभि में लगाना है। जानते हैं नाभि का सबसे बड़ा जन्म कुंड स्थान है, नाभि ही सबसे अच्छा चीज़ है जो कि नाभि से ही सारा चीज़ होता है। माँ कुष्मांडा का पूजा आप इस तरह से कीजिए, आपके जीवन में धन्य धान से बढ़ेंगे। आप ये तेल वाला काम अवश्य करें, आपके जीवन में प्यार भरेगा और आपके प्रेम लाइफ में, आपके मैरिटल लाइफ में, आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में जो भी समस्या है सभी समस्या का समाधान होगा। अगर आप मेरे चैनल में नया है तो सबसे पहले वीडियो को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सबों का कल्याण हो। जय माँ काली, जय माँ कुष्मांडा, आप सभी का मनोकामना पूर्ण करें। ओम नमः शिवाय, हर हर महा।